तो अभी जो दूसरी एक्टिविटी हमने इससे पहले अनुपात या रेशियो देखा, इसी के साथ एक और शब्द होता है प्रपोर्शन या समानता। अभी ये एक्टिविटी बच्चे क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, इसके लिए भी आपको वही इंची टेप एक चाहिए, है ना, जिससे वो नाप सके। और ये वैसे तो एक जब धूप हो अच्छी खासी तो उस उस, उन दिनों में करना आसान रहता है और अच्छे तरीके से हो पाता है। बस ये ध्यान रखना है कि बिल्कुल बारह बजे या एकदम बीच दोपहर में ना करें जब सूरज एकदम सर के ऊपर होता है। क्या करना है इस गतिविधि के लिए? तो आप जब भी धूप हो अच्छी तो आप एक पेड़ चुन लीजिए और अपने एक साथी को कहिए कि चलो एक एक्टिविटी करते हैं। इसमें पेड़ की लंबाई को वो नापने की अगर कोशिश करें, है ना, तो वो नाप सकें। अगर बहुत बड़ा पेड़ ना लें, ठीक ठाक लें, जहाँ तक उनका हाथ जाता हो तो एक छोटा पेड़ वो ले सकते हैं और फिर उसकी कुछ परछाई बन रही होगी उस पेड़ की, है ना, तो आ, उसका जो परछाई है उसको वो नाप लें, ठीक है। तो आ, ये मिल गया। फिर उसी पेड़ के बगल में वो खुद खड़े हो जाएँ, ठीक, तो उनकी भी कुछ परछाई नीचे बन रही होगी, है ना। तो अभी अपनी लंबाई को नापें और ये परछाई की लंबाई को अपने दोस्त से कहें कि नाप के दे दें। तो अब क्या होगा कि इसमें हमें दो संख्याएँ मिलेंगी, एक तो पेड़ की जो हाइट है, दूसरा जो उसकी परछाई की हाइट है, ठीक है। तो इनका अनुपात निकाल लें। फिर यहाँ पे अपनी लंबाई और हमारे परछाई की लंबाई, इसका अनुपात निकाल लें। अगर ये दोनों बराबर हैं, है ना, तो फिर ये हो जाता है हमारा प्रपोर्शन में है ये, या समानता है इन अनुपातों में। तो इस तरीके से वो फिर अलग-अलग चीज़ों का जो समानता है उसको जाँच सकते हैं, उसका देख सकते हैं कि आ, कैसा है, क्या है। और इसको भी हम अननोन भी रख सकते हैं। हो सकता है हमें ये ए की वैल्यू ना पता हो, लेकिन क्योंकि हमें पता है कि हम एक ही जगह पे खड़े हैं, सूरज का जो एंगल बन रहा है वो एक ही दिशा से है, तो लगभग लगभग जो रेशियो इनका होगा वो इक्वल होना चाहिए। हम उल्टा भी कर सकते हैं। तो हमें अपनी हाइट पता है, हमें हमारे परछाई की हाइट या लंबाई पता है, हमें पेड़ के परछाई की लंबाई पता है, तो हमें चार में से तीन चीज़ें पता हैं। हम चौथी चीज़ कि पेड़ की ऊंचाई, अगर हम बड़े पेड़ को लेते हैं तो पहले छोटे पेड़ पे करके देख लें, या एक कुछ डंडा लगा लें छोटा सा एक मीटर का और उसकी परछाई नाप के देख लें सिद्धांत को कि क्या ऐसा होता है, क्या ये सही है। और अगर ये सही है तो फिर आप पेड़ की भी लंबाई उनको नापने के लिए दे सकते हैं। और फिर इसमें कुछ कुछ एरर रहती है तो वो मेजरमेंट में कैसे त्रुटियाँ होती हैं उसके ऊपर भी चर्चा की जा सकती है कि कितना कम या ज़्यादा हमारा जो मेजरमेंट है, जो हमने नापा है, वो कितना कम या कितना ज़्यादा आ रहा है। तो इस तरीके से ये समानता के ऊपर एक गतिविधि आप बच्चों के साथ करा सकते हैं।